फिल्म की शुरुआत में बताया जाता है कि जनरल लैंग और जनरल है जिमें युद्ध चल रहा है जिसमें कि जनरल लैंग युद्ध जीत जाता है और साल में एक बार जीत का जश्न मनाया जाता है जिसे की लिबरेशन डे का नाम दिया गया इसके बाद हमें एक बड़ी सी जेल दिखाई जाती है, जहां पर कि उन लोगों को कैदी बना कर रखा गया था, जो कि जनरल है, जिका साथ दे रहे थे, उनसे यहां पर काम करवाया जाता था, इन सारे कैदीों के मुंह को हम एक लोहे के मास्क से बंधा हुआ देखते हैं, ताकि ये एक, दूसरे से बात ना कर पा रहे थे, इसके बाद वो उनहीं में से एक कैदी को बलाते हैं, जिसका नाम की कोटलैंड था, वो आकर उस मशीन को ठीक कर देता है, खैर अब इसके बाद हम इस जेल में एक और नए कैदी को आते हुए देखते हैं, जिसे वहां पर आता हुआ देखकर एक कैदी वहा अब यह देखकर बाकी के कैदी भी उन सैनिकों पर हमला कर देते हैं, लेकिन अब उन ही में से एक सैनिक बाकी सभी कैदियों के लिए उस टर्बाइन को आउन कर देता है, अब यह देखकर कि उस टर्बाइन को आफ करने के लिए जाता है, और साथ ही उस सैनिक को भी मार देता लेकिन इससे पहले कि वो उस टर्बाइन को बंद कर पाता वो खुद भी उस टर्बाइन की, तरफ खींचा चला जाता है, जिससे कि वो अपनी जंजीर को गन से शूट करके उसे तोर, नेकी कोशिश करता है, लेकिन वो नहीं टूटी जिसके बाद वो मजबूर होकर अपने पैर को ही शूट करता है, जिस वजह से उसका जंजीर वाला पैर उसके शरीर से अलग हो जाता है, और इसके बाद वो उस मशीन के पास जाकर उस टर्बाइन को आफ कर देता है, इसके बाद हमकी को एक रूम में सोया हुआ पाते हैं, और साथ ही इस जेल में वो जो नया दिया आया था वो कोई और नहीं बलकि जनरल है, जि था खैर अब जब की सोगर उठता है, तो वो देखता है कि उसके कटे हुए पैर की जगा एक रूबोटिक पै लगा दिया, गया है जिसके बाद है, जि एक मशीन की मदद से की के मुह पर लगे उस लोहे के मास्क, को भी निकाल देता है, यानि कि अब वो बोल भी भी सकता था, खैर अब हम आगे देखते हैं, कि है एचकी की बहादुरी देखकर उसे एक मिशन पर जाने के लिए कहता है, जहां पर कि उसे एक स्पेसशिप में जाकर जनरल लैंक के बारे में जांकारी एकठा करनी होगी जिसकी म देखते हैं, जिसका नाम है, एरोहेड यहाँ पर हम की को एक स्लीपिंग पोर्ट से निकलता हुआ देखते हैं, जो कि धीरे धीरे शिप के अंदर बढ़ रहा था और साथ ही जनरल है, जो उसे सारे सिस्टम को आफ करने के लिए गता है, लेकिन सारे सिस्टम आफ करने के ब छृफिंग पोर्ट थे, वो शिप से, निकल कर नीचे एक प्लेनेट पर गिर जाते हैं, जिसके बाद की भी जिस शृटल के अंदर था वो वो भी मैंशिप से अलग होकर उसी पलेनेट पर क्रैश हो जाता है, खैरब की के होश में आने पर उसे पता लगता है कि शृटल क कि थोड़ी दूर जाने पर उसे ओरी लिंडर की बॉड़ी भी मिलती है और उसी के पास एक sleeping port भी मिलता है जिसमें से की एक लड़की बाहर निकलती है जिसे की की एक oxygen मास्क बना कर उसे shuttle में ले जाता है खैर अब इनके जाने के बाद हम देखते हैं कि ओरी लिंडर की बॉड की को देखते हैं जिसे की एक अजीब पत्थर जैसी चीज दिखाई देती है जिसे की टेरन सिर्फ एक पत्थर बता कर आगे बढ़ने के लिए कहती है जिसके बाद टेरन की को बताती है कि ये कोई planet नहीं है बलकि एक चांद है जिसके बाद टेरन को यह भी पता लगता है क की है जिका भेजा हुआ एक आदमी है टेरन इस बात पर ध्यान ना देकर दोनों को एक साथ यहां से निकलने के लिए कहती है अब आगे की को रील की मदद से पता लगता है कि है चेक अच्छा इंसान नहीं था और तभी मैन शटल से एक मैसेज आता है जहां पर वो सारे बचे पाते जिसके बाद शटल के लोग एसके पोर्ट की मदद से वहां से चले जाते हैं और की और टेरन यहीं पर फंस जाते हैं खैर अब की एक गुफा के पास खड़ा ही होता है कि तभी एक क्रीचर उस पर हमला करके उसे अंदर खिंचने लगता है टेरन उसे बाहर निकालने कि उसी पत्थर जैसी चीज के सामने मिलता है जिसके बाद वो की को अपने शटल के अंदर ले जाती है होश में आने पर की को पता लगता है कि उसे वहां गए हुए चार दिन हो गए थे साथ ही अब उसे अपने शरीर पर चेंजेज फील होते हैं और उसका पैर भी अब ठी शटल का सिक्योरिटी इंचार्ज था जिसके बाद ये दोनों उसी पत्थर जैसी चीज के पास जाते हैं ये दोनों उसे तोड़ देते हैं जिसके अंदर से इन्हें ओरी लिंडर की लाश मिलती है और वो अभी भी जिंदा था खैर अब ये दोनों उसे शटल के पास ले ज और वह अब अजीब सा बरताव करने लगता है और सीधा गन उठाकर की और टेरन पर शूट करने लगता है जिस वजह से टेरन को गोली लग जाती है और इसलिए कि गुसे में आकर ओली एंडर को मार डालता है और तब ही वो देखता है कि इस सब में उसे भी गोली लग चुकी और इसलिए वह दर्द की वजह से, वहीं पर बेहोश हो जाता है, अब अगली सीन में हमें दिखाया जाता है, कि की एक जगह पर बेहोश होता है, और की अभी भी जिंदा था खैर अब होश में आने के बाद वर शटल की तरफ जाने लगता है, जहां पर की बाहर उसे दो कंका मिलते थे हैं, जिसमें कि उसे लगता है कि इनमें से एक लिंडर का है, और शायद दूसरा टेरेन का खैरब शटल के अंदर जाने पर रीफ उसे बताता है कि उसे गए हुए 34 दिन हो गए हैं, और अब लिबरेशन डे में सिर्फ 22 डेज बाकी हैं, जिसके बाद अब हमें यहा शटल के बाहर भागने लगता है, और यहां आने पर उसे एक अजीब सा क्रियेचर दिखाई देता है, जिसके के बाद वो दूसरी तरफ भागने लगता है, और अब थोड़ी दूर भागने के बाद उसकी बाड़ी भी उसी क्रियेचर में ट्रांसफॉर्म हो जाती है, और और ये सीन यहीं पर ब्लैक आउट हो जाता है, जिसके बाद हमें आगे फिर उसी शटल का सीन दिखाया जाता है, जहां पर कि की अपने computer system reef को उस creature को अपने अंदर से निकालने के लिए कहता है, और वो अपने आप को चोट पहुचाने की भी कोशिश करता है, जिसके बाद reef कब उसे बताता है की, उस creature पर शूट कर देता है, जिससे वो creature मारा जाता है, खैर अप शटल के अंदर आने के बाद reef की को बताता है, की की एक regenerated body है, जिसे की उसी creature ने बनाया है, और यहां तक की की वो तो एक बार मर भी चुका है, जिसके बाद reef उसे तीन साल पहले की recording सुनाता है, जिस दिन की टेरेन मरी थी, जिसे सुनने के बाद की को पता चलता है, की टेरेन उस दिन मरी नहीं थी, बलकि बोबस रखमी हुई थी, और वो वहां से दूर चली गई थी, जिस वजह से उसका signal कट गया था, और वो जो दोस्के लेटन थे वो, ओली एंडर और की के थे, ये बात सुनने के बाद की इमोशन हो जाता है, और बाद, में वो अपने दोस्त रीफ के साथ मिलकर टेरन को ढूंधने का फैसला करता है, अब अगले दिन की रीफ में कुछ चिंजेज भी करता है, जिससे की अब वो फ्लाई कर सकता था, और इसके बाद ये दोनों टेरन को ढूंधने के लिए निकल जाते हैं, जिसके बाद ये दोनों एक बड़े से टरनल के पास पहुंच जाते हैं, जहां पर अंदर जाने के बाद रीफ उस टरनल को स्कैन नहीं कर पाता क्योंकि इस जगह की इलेक्ट्रो मैगनेटिक फील्ड बहुत ज्यादा तेज थी, अब यहां पर की के रीजनरेटेड बॉड़ी को पत्थरों के बीच में पाता है, जिसके बाद वो लिंडर की बॉड़ी को मार देता है, जिसके बाद वो क्रियेचर मारा जाता है, लेकिन वो अपनी बॉड़ी को नहीं मारता, यहां पर उसे अपना वो रोबोटिक पैर भी मिलता है, जिसे व आगे उसे आसमान से बहुत सारे escape ports इस planet पर crash होते हुए दिखाई देते हैं और ये वही ports थे जो की तीन साल पहले इन्हें यहाँ पर अकेला छोड़कर चले गए थे और फिर उसी आसमान में एक spaceship भी दिखाई देती है जो की है एज की होती है इसके बाद की अपने shuttle में जाकर data को है जिको transfer करने लगता है जिसके बाद वो spaceship वहीं पर land होती है जो की की के भेजे गए signal से आई थी जिसके बाद उस ship में से दो लोग निकल कर उसके shuttle की तरफ आते हैं जिसमें से की एक हैज भी था जो की की को मारकर बेहोश कर देता है खैर अब होश में आने के बाद की अ उसे बता देता है कि सारी जांकारी उसके computer में है जो की shuttle के बाहर है जिसके बाद है जिए shuttle के बाहर जाता है लेकिन उसे उस computer में कोई जांकारी नहीं मिलती जिसके बाद है जिए granite को activate कर देता है लेकिन की ने पहले से ही वो granite अपने computer के साथ attach कर दिया था जिससे granite है जि का एक आदमी की को मारने के लिए आगे बढ़ता है जिससे की अब की को गुसा आ जाता है और इसके बाद वो उसी क्रीचर में ट्रांसफॉर्म हो जाता है और देखते ही देखते हैं जिके उस आदमी को बुरी तरह से मार देता है और यहाँ पर गुसे में होने की वज़र से वो रीफ पर भी हमला करता है जिससे कि उसके टुक्रे हो जाते हैं लेकिन यहाँ पर टेरेन के शांत करने पर की वापस से नॉर्मल हो जाता है लेकिन तभी यहाँ पर है चाहता है जो कि ब्लास्ट की वजर से जखमी था वो यहाँ पर की पर शूट करता है लेकिन कि उसे अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें